नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आईएएस पर। So in a major national security push by the government of India, जो हमारी नेशनल ग्रिड है, जिसको कि अक्सर natgrid के नाम से जाना जाता है, उसको ai यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से और ज्यादा मजबूत करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। सुनने में आ रहा है कि natgrid जो है वो एक centralised data platform बनाने की कोशिश में लग चुका है, जिसमें कि वो ai का इस्तेमाल करेगा एंड वो ओसिंट टूल्स का भी इस्तेमाल करेगा। ये ओसिंट टूल्स क्या होते हैं ये भी आपको बताऊंगा, और इन टूल्स के माध्यम से बेसिकली natgrid को इस हिसाब से स्ट्रेंथन किया जाएगा सो that जो रियल टाइम एक्शन है वो criminals के खिलाफ लिया जा सके। ये वाली खबर आप देख सकते हैं द हिंदू बिजनेस लाइन की है, जो कि आज से दो तीन दिन पहले सामने आई थी। इसी के बारे में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं कि आखिरकार ये जो natgrid की स्ट्रेंथनिंग है ये किस तरीके से होने वाली है और इसका क्या फायदा ओवरऑल natgrid को देखने को मिलने वाला है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूंगा कि 2023 के Prelims एग्जाम की यदि आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक डेडिकेटेड current affairs का Crash Course हम लोग लेकर आए हैं, जिसमें कि दोस्तों पिछले एक साल के सभी current affairs साथ में संबंधित स्टैटिक कंटेंट अवेलेबल करवाया गया है। और इस कोर्स में अगर आप एनरोल करते हैं तो प्राइस केवल और केवल नौ सौ नौ रुपए है अगर आप मेरा कोड Anirudh यूज करते हैं। एनरोल करने के लिए जो लिंक है वो दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ऑलराइट, सो सबसे पहले हम लोग natgrid के कुछ बेसिक चीजों को समझ लेते हैं। दोस्तों 2008 की बात है जब मुंबई में आपको मालूम होगा जब टेररिस्ट अटैक हुआ था, उसके बाद एक प्रस्ताव सामने रखा गया था कि हमें एक ऐसी ग्रिड तैयार करनी चाहिए जिसमें कि हम लोग अलग-अलग जो एजेंसीज हैं, अलग-अलग जो आपके india में जहां-जहां पे भी डेटा कलेक्ट होता है उनको हम लोग एक सेंट्रलाइज्ड जगह पे कलेक्ट कर सकें। और ये वाला प्रस्ताव जब सामने रखा गया उसके कुछ ही टाइम के बाद नेशनल ग्रिड यानी कि natgrid को बेसिकली एक्टिवेट करवा दिया गया था। प्रशासनिक तौर पे बात करें, एडमिनिस्ट्रेटिवली बात करें तो ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करती है और ये जो natgrid है ये एक इंटीग्रेटेड इंटेलिजेंस ग्रिड है जो कि अलग-अलग चीजों के डेटाबेसेस को बेसिकली कलेक्ट करती है और उसके बाद इसको इस तरीके से पेश करती है सो that जो india में फंक्शन करने वाली अलग-अलग सिक्योरिटी एजेंसीज जैसे कि आईबी हुआ, रॉ हुआ, वो इस डेटा का सही तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लोग यहां पे देख पाएंगे कि अलग-अलग जो sets of data sources, for example जो बैंकिंग के डेटा होते हैं, क्रेडिट कार्ड का डेटा होता है, वीजा इमिग्रेशन के डेटा होते हैं, उसके बाद ट्रैवल डिटेल्स यानी कि ट्रेन और एयर ट्रैवल से जो डिटेल्स होती हैं, उन सभी को कलेक्ट करके एक जगह पे लाया जाता है। कलेक्शन करने के बाद उनका कोलेशन किया जाता है, मतलब कि उस डेटा को इस तरीके से स्ट्रक्चर किया जाता है so that it makes sense. और ये डेटा कलेक्शन और कोलेशन इसलिए करी जाती है सो that eventually मान लीजिए कि कोई भी क्रिमिनल है, कोई भी ऐसा सस्पिशियस ट्रांजैक्शन हुआ है, सस्पिशियस कोई इमिग्रेशन हुआ है, सस्पिशियस कोई ट्रैवल हुआ है, तो उसको बेसिकली समझा जा सके। ये वाला जो डेटा एक बार कलेक्ट कर लिया जाता है, यही वाला डेटा है जो कि आगे जाकर के हमारी जो 10 सेंट्रल एजेंसीज जैसे कि आईबी हुआ, रॉ हुआ, ये इस डेटा का इस्तेमाल कर पाते हैं। अच्छी बात यह है कि पूरा का पूरा जो डेटा है ये एक सिक्योर्ड प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है, तो ये वाली जो एजेंसीज हैं ये बड़े ही सिक्योरली इस डेटा को एक्सेस कर पाते हैं। तो इन शॉर्ट अगर बात करें तो natgrid जो है this acts as a link between intelligence and the investigating agencies, मतलब कि इंटेलिजेंस को natgrid गैदर करती है और उस डेटा को इस तरीके से स्ट्रक्चर करती है जो कि इवेंचुअली इन्वेस्टिगेशन वाली एजेंसीज को आगे जाकर के हेल्प हो सके। नाउ उसी natgrid में, क्योंकि ये पूरा का पूरा डेटा का ही प्लेटफॉर्म है, तो natgrid जो है वो अपने डेटा कलेक्शन और डेटा स्ट्रक्चर करने की जो टेक्निक्स हैं उसको इंप्रूव करने की कोशिश कर रही है, जिसमें कि वो AI और ओसिंट जैसी चीजों का इस्तेमाल करते हुए अब एक सेंट्रलाइज्ड डेटा प्लेटफॉर्म बनाने का प्रयास कर रहे हैं। आप यहां पे देख पाएंगे कि ये natgrid का दूसरा फेज है जिसमें कि natgrid का और विकास किया जा रहा है, जिसमें कि कुल मिला के तीन चीजों के ऊपर फोकस किया जा रहा है। पहला है integrating the data analytics, number 2 है ओपन सोर्स इंटेलिजेंस टूल जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में ओसिंट टूल भी कहा जाता है, और नंबर 3 है वेब बेस्ड एप्लीकेशन। ये इतना सारा डेटा जब इकट्ठा हो जाएगा तो अल्टीमेटली इंटेलिजेंस और एजेंसीज जो भी हमारी लॉ एनफोर्समेंट की एजेंसीज हैं उनके लिए 360 डिग्री सोल्यूशन ऑफर natgrid कर पाएगा। अब ये कैसे होगा इसको थोड़ा समझ लेते हैं। सो डेटा एनालिटिक्स के तौर पे बेसिकली जो सॉफ्टवेयर है वो अब हर तरह के डेटा को कलेक्ट करने का प्रयास करेगा। For example face and speech resolution application for profiling, government sources वगैरह, जहां पर भी, जहां पर भी ये वाला डेटा जनरेट हो रहा है उस डेटा को कलेक्ट किया जाएगा। सेकेंडली जो ओसिंट टूल है यहां पर काफी ज्यादा फोकस किया जा रहा है। जो ओसिंट टूल है, जो लोग नहीं जानते ओसिंट के बारे में बता दूं दोस्तों, ओसिंट जो है ये बेसिकली स्टैंड करता है ओपन सोर्स इंटेलिजेंस के लिए। ये ओसिंट टूल क्या करता है कि बहुत सारा डेटा ऐसा होता है जो कि ओपनली अवेलेबल है, जो कि ओपन सोर्स में अवेलेबल है। आपको उदाहरण के तौर पे बताऊं, जैसे बहुत सारा डेटा सोशल मीडिया पे अवेलेबल है, उस डेटा को भी कलेक्ट करने का प्रयास अब natgrid करने वाली है इन ओसिंट टूल्स के माध्यम से। इस ओसिंट टूल में कई सारे टूल्स आते हैं जो कि अगेन इतना सारा जो इंफॉर्मेशन का बाहर कयोस हो रखा है, जो इतनी इंफॉर्मेशन फैली हुई है, इसको इकट्ठा किया जाएगा और उसको अगेन उसका कुछ सेंस बनाया जाएगा, सो that अगर वहां पर भी कोई ऐसी सस्पिशियस इंफॉर्मेशन है, कोई ऐसी सस्पिशियस चीज देखने को मिल रही है, तो वो भी natgrid के डेटाबेस में आ सके। आप यहां पे देख सकते हैं ओसिंट जो है this is crucial in keeping tabs on the information chaos, and इसका सेकेंडरी फंक्शन माना जाता है कि ओसिंट टूल्स जो है वो इस तरीके से परफॉर्म करते हैं कि अगर कोई सोशल मीडिया पोस्ट भी है उसका भी इस तरीके से सेंस बना देते हैं कि उसको स्ट्रक्चर करके आपको ऑफर कर देते हैं। तो कुल मिला के बेसिकली natgrid क्या करने वाला है कि वो अब ai और ओसिंट टूल्स के माध्यम से जो बहुत फैली हुई इंफॉर्मेशन है, जो बहुत स्कैटर्ड इंफॉर्मेशन है, उसको भी स्ट्रक्चर करने वाले हैं। और ये इंफॉर्मेशन भी जब natgrid के पास आ जाएगी तो आप हिसाब लगा लीजिए कि आगे जाकर के जो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनको कितना फायदा इस चीज का हो सकता है। और ये जो ओसिंट टूल है इसमें ये लोग ये भी कह रहे हैं कि हर तरह का the OSINT tool government sources explained has to be incubated will have the potential to extract entities, relationships and other linked written audio and video information for summarising into a report. तो अल्टीमेटली जो भी इंफॉर्मेशन आप इकट्ठी कर रहे हैं उसको आप एक सिंगल रिपोर्ट के माध्यम से भी यहां पे समराइज कर पाएंगे। ये भी ओसिंट टूल्स के माध्यम से होने वाला है। दोस्तों पूरे डेटा को स्ट्रक्चर करना is not an easy task, वही वाला काम अब natgrid इन नए टूल्स के माध्यम से करने वाला है। इनफैक्ट बताया यह भी जा रहा है कि जो प्रपोज्ड डिजिटाइज्ड इंफ्रास्ट्रक्चर है इसमें इनबिल्ट फीचर होगा of popping up suspicious transactions, मतलब कि कोई भी सस्पिशियस ट्रांजैक्शन है उसको भी पता लगा पाएंगे। ये वाला जो फीचर है ये फिलहाल केवल हमारा जो फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट है, जिसको कि हम लोग F I U I N D के नाम से जान-, से जानते हैं, उसके पास ये फीचर अवेलेबल है। अब वो वाला फीचर भी natgrid के पास पहुंचा दिया जाएगा। बाय the way पहले भी बहुत सारी वित्तीय डिटेल्स हैं, फाइनेंशियल डिटेल्स हैं जो कि natgrid ऑलरेडी प्रोक्योर करता है। For example company details, railway cargo, immigration, vehicle registration, NPR data, ये सारा का सारा डेटा, पैन कार्ड हुआ, बैंक फैसिलिटीज, ये सारा का सारा डेटा भी natgrid के पास अवेलेबल है। लेकिन अब और वाली चीजें भी natgrid के पास पहुंचने वाली हैं। तो ओवरऑल बहुत ज्यादा इंटीग्रेशन देखने को मिलने वाली है। एंड एक और एडिशन है जो कि natgrid में होने वाली है, उसमें क्या है कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए आज के टाइम पे अगर natgrid को किसी टेलीफोन कंपनी से डेटा चाहिए होता है या फिर किसी एयरलाइन से डेटा चाहिए होता है, तो उस केस में जो natgrid है या फिर जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनको डायरेक्टली इनको कॉन्टैक्ट करना पड़ता है। लेकिन अब natgrid क्या करने वाला है कि वो इन टेलीकॉम कंपनीज का और एयरलाइंस का और इलेक्शन कमीशन ऑफ india का डेटा भी इंटीग्रेट करने वाले हैं, सो that अब जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनको इनको फोन ना करना पड़े, वो सीधा सीधा natgrid में जाकर के इस डेटा को एक्सेस कर लेंगे। इससे रियल टाइम एक्सेस मिलेगा क्रिटिकल इंफॉर्मेशन का to authorised central and state agencies. तो ये भी आप यहां पे देख सकते हैं कि सारा का सारा डेटा जो अभी तक फैला हुआ था वो natgrid के अंदर आने वाला है। तो इस तरीके से natgrid जो है वो और ज्यादा मजबूत होने वाला है। इन शॉर्ट कहा जाए तो natgrid अब हमारी सेंट्रल और स्टेट की जो इन्वेस्टिगेशन वाली एजेंसीज हैं उनको end to end solutions offer करने वाला है। Once this connectivity is established, the NATGRID will be able to offer complete and comprehensive real time data about any entity or any issue to about 39 central and state agencies जिनको भी ऑथराइजेशन दी गई है जो कि natgrid का डेटा एक्सेस कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा टास्क है जो कि natgrid ने अपने ऊपर ले लिया है, लेकिन हाँ, इसमें एक बहुत बड़ी चुनौती भी आने वाली है। चुनौती वही है कि जब हम इतने स-, सारे जगहों से डेटा को लेकर आएंगे तो डेटा में स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है, वहां पर natgrid को थोड़ा समय लग सकता है। ये चीज इंपॉसिबल नहीं है, लेकिन टाइम कंज्यूमिंग होने वाली है, बिकॉज अलग-अलग एजेंसी से जब डेटा को लिया जाएगा तो उसको एक प्रॉपर स्टैंडर्ड में, एक प्रॉपर फॉर्मेट में लेकर आना भी जरूरी है, सो दैट natgrid बेसिकली उस डेटा को जल्दी से उसका सेंस बना सके और जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं वो जल्दी से उस डेटा का इस्तेमाल कर सकें। Once this challenge is resolved, उसके बाद फिर natgrid भी जैसे अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे आपकी ग्रिड्स बनी हुई हैं, वैसे ही हमारी भी जो natgrid है वो उतनी ही मजबूत बन जाएगी। बाकी आपकी क्या राय है इस पूरे के पूरे चीज को लेकर, डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों एक बार फिर से बताना चाहूंगा, यदि आप मुझसे current affairs पढ़ना चाहते हैं अपने UPSC एग्जाम के लिए तो कोर्स में एनरोल जरूर कीजिए। इसमें एनरोल करने का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है। The price is only and only 909 rupees. Thank you so much for listening. Stay tuned and.